हेलो गाइस, मेरा नाम है हरमन और आप देख रहे हैं Harman Says यूट्यूब चैनल। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बैंक ऑफ नोवा स्कॉशिया को कांटेक्ट कर सकते हैं, वो भी free में, और जो भी आपके GIC का पेमेंट रिटर्न आया है और जो भी आपको इन्फॉर्मेशन अपडेट करनी है अपने अकाउंट में, आप कैसे ईजिली अकाउंट में अपनी इन्फॉर्मेशन अपडेट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये वीडियो का आइडिया मेरे पास ऐसे ही आया, ये एक्चुअली इंसिडेंट मेरे साथ हो चुका है रिसेंटली। मेरी भी जो पेमेंट थी जो मैंने वायर करी थी वहाँ पे GIC की, वो रिटर्न आ गई, क्योंकि मेरी जो डेट ऑफ बर्थ थी वहाँ पे गलती से फिल गलत हो गई थी। तो एक्चुअली मेरे को भी मेरी डेट ऑफ बर्थ अपडेट करवानी थी। तो पहले तो मैंने उनके नंबर पे जो कैसे कॉल करते हैं कस्टमर केयर को, वो नंबर पे कॉल किया। तो एक्चुअली मैंने हंड्रेड रुपीज़ का रिचार्ज वहाँ पे करवाया था, तो मुझे लगा इतना अमाउंट सफिशिएंट होगा और मेरी वहाँ पे बात ईजिली हो जाएगी। पर एक्चुअली मुझे पता चला कि जो वो कस्टमर केयर है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक रहता है स्टूडेंट्स का। तो मैं टेन मिनट्स तक होल्ड पे ही रहा, उसके बाद ऑटोमेटिकली मेरा रिचार्ज ओवर हो गया और मेरी जो कॉल है वो भी कट हो गई। फिर मैंने एक, एक दूसरा एक रास्ता ढूंढा, मैंने बोला कि प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे ना कैसे करके लाना पड़ेगा। तो एक्चुअली मैं उनकी वेबसाइट पे गया, मैंने वहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन देखा, वहाँ पे वही टिपिकल नंबर्स दिए हुए थे और नंबर्स पे मुझे बात नहीं करनी थी। तो मैंने देखा कि वहाँ पे एक ट्विटर का हैंडल दिया हुआ है। ट्विटर पे हैंडल के जब मैं गया तो वहाँ पे मैंने देखा कि ये सर्टिफाइड हैंडल है, क्योंकि वो वेरीफाइड था। और वहाँ पे मुझे ये भी एक बार पता चली कि वहाँ पे आपको बॉट रिप्लाई नहीं देते, वहाँ पे एक एग्जीक्यूटिव होता है स्पेसिफिक, जो आपसे वहाँ पे रियल टाइम में बात कर रहा होता है, सामने आप पर्सन टू पर्सन कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे मैंने उनसे बात करी। आपको यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन में मेरी कन्वर्सेशन भी देख रही हो दिख रही होगी, आप ज़रूर से पॉज करके वो भी पढ़ सकते हैं। मैंने जब उनसे बात करी तो मैंने उनको मेरी प्रॉब्लम के बारे में बताया। एक्चुअली क्या किया कि मैंने वहाँ पे अपना जो वो है, जो अकाउंट नंबर है वो भी शेयर कर दिया। पर तब उन्होंने मुझे बोला कि आप यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शेयर ना करें, क्योंकि थर्ड पार्टी ऐप ही है एक तरह से ट्विटर। फिर मैंने उनको बोला कि मेरी प्रॉब्लम ये है, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा। तो उन्होंने बोला कि आप ऐसे ही चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं। पर एक्चुअली क्या हुआ कि ऐसी चीज़ को मैं सॉल्व नहीं कर पाया। तो मैंने उनको बोला कि आप कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से मेरी बात करवा दें। तो उन्होंने मेरा नंबर लिया वहाँ पे मेरे कंट्री कोड के साथ, जैसे हमारा कंट्री कोड इंडिया का है प्लस नाइन वन, ऐसे अगर आप कोई डिफरेंट कंट्री से बात कर रहे हैं तो आप वहाँ पे कंट्री कोड अपना दे सकते हैं, वो आपको सामने से कॉल करेंगे। अगर आप रिचार्ज करवा के भी वहाँ पे बात करते हैं नंबर पे, तो आपके फाइव हंड्रेड रुपीज़ ईजिली चले जाएंगे। ये इतना बड़ा अमाउंट तो नहीं होता, बट फिर भी आप ये स्क्रीनशॉट देख लेंगे। मैंने उन्होंने मेरे को कॉल कर लिया। फिर अब मैं बात करूँगा कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो होता है वो इतना बड़ा अमाउंट तो नहीं होता, पर फिर भी मैंने सोचा कि थोड़े से अमाउंट का अगर ये हेल्प हो रहा है तो ज़रूर से मैं इस पर वीडियो बनाऊँ। तो इजीली आप अपना अगर जैसे वहाँ पे बैंक ऑफ नोवा स्कॉशिया हो गया या फिर तो आई सी आई सी आई बैंक हो गया, आई सी आई सी आई बैंक को भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। पर आपको ये बात का ध्यान रखना है कि वहाँ पे अगर उनका कोई ट्विटर हैंडल या फिर कोई भी दूसरा सोशल मीडिया हैंडल है जहाँ पे वो बात करते हैं, तो उनको आप बोल के ज़रूर से उनको बोलें कि आप मुझे कॉल करें ताकि मेरी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। एग्जीक्यूटिव्स भी वहाँ के बहुत अच्छे होते हैं, उन्होंने मुझे डिटेल में मेरे साथ मेरी प्रॉब्लम पहले डिस्कस करी, उन्होंने मेरे से मेरी कंफर्मेशन भी ली, नाम वाम पूछा गया मुझसे, मेरा पासपोर्ट नंबर भी पूछा गया, बाद में मेरा नेम और अकाउंट नंबर भी मेरे से पूछा गया।
तो आप ये सब डिटेल्स भी अपने साथ रेडी रखें, तभी वो आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो अपडेट करेंगे। एग्जीक्यूटिव ने फिर मुझे बताया कि कैसे मेरे को उनको मेल करना होगा, तभी जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो अपडेट होगी। फिर ऐसे ही मेरा within five to seven days मेरा जो इन्फॉर्मेशन था वहाँ पे अपडेट हो गया है। तो अब मैं मेरा मंडे को पेमेंट जो है वो रिवायर करने वाला हूँ। तो जब भी आपको ऐसा कोई मेल आए बैंक ऑफ नोवा स्कॉशिया से या फिर तो कोई भी अदर बैंक से, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। ये एक कॉमन प्रॉब्लम होती है। कभी कभी क्या है कि कोई सिस्टम जनरेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर तो यहाँ से गलती से कोई इन्फॉर्मेशन शेयर हो जाती है, या स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, या फिर तो जो हमारा एड्रेस होता है वो मैच नहीं होता, या फिर तो डीओबी में गलती हो जाती है। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, आपको ईजिली बात कर लेनी है अपने बैंक से। ये मेरे साथ भी हो चुका है, मैंने खुद ही बैंक से बात करी, वहाँ पे बात करना ईजी होता है, क्योंकि जो इंग्लिश होती है आपको बस इंग्लिश आनी चाहिए, इंग्लिश में कन्वर्सेशन आना आना चाहिए। तो ये इतना अमाउंट तो आपका सेव नहीं कर रहा है, फिर भी अगर फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपके बच रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका ही फ़ायदा हो रहा है। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा। ज़रूर से आप ऐसे कांटेक्ट कर सकते हैं अपने बैंक को। अगर आपको कोई चीज़ ना समझ आ रही हो तो नीचे मैं आपको उनका हैंडल बता दूंगा, Scotiabank हेल्प्स। अगर आपका बैंक ऑफ नोवा स्कॉशिया में GIC है, आप और भी कोई भी डिटेल उनसे ले सकते हैं कि GIC का मेरा अमाउंट ट्रांसफ़र हुआ कि नहीं हुआ, और भी और जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी वो आप सॉल्व कर देंगे। नहीं कि सिर्फ अपडेट इन्फॉर्मेशन का ही वो लोग हैंडल नहीं करते, बाकी सारी चीज़ें भी हैंडल करते हैं। स्क्रीनशॉट में भी आपको दिख जाएगा कि वो सर्टिफाइड यूज़र नेम है। और इंस्टाग्राम का मेरा जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा, आप ज़रूर से वो चेकआउट करें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम पड़ रही हो ट्वेंटी फोर एक्स सेवन में आपको वहाँ पे रिप्लाई दे दूँगा ईजिली। और कमेंट डाउन करें अगर आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो। मेरे व्यूज़ तो आ रहे हैं वीडियो पे काफ़ी, मतलब थोड़े से नॉर्मल व्यूज़ तो आ रहे हैं, पर आप लाइक करके वीडियो को नहीं जा रहे, जिससे कि वीडियो प्रमोट नहीं हो रही। तो ये बात आप गलत कर रहे हैं, ज़रूर से वीडियो को लाइक करें अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो। वीडियो को एंड तक देखें, एंड स्क्रीन पे भी आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आपको ielts के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, जीरो नॉलेज है और आप ielts करना चाहते हैं, तो वो प्लेलिस्ट को आप क्लिक करके ज़रूर से वो तीन वीडियोस देखें। ielts के बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज आ जाएगी बेसिक। अगर आपको इंग्लिश इंप्रूव करनी है तो आपको वहाँ पे एक इंग्लिश इंप्रूवमेंट की भी वीडियो दिख रही होगी, ज़रूर से वो वीडियो देख लें आप। अगर वो आप सेवन स्टेप्स फॉलो करते हैं, मैं गारंटी लेता हूँ कि ज़रूर से आपकी इंग्लिश इंप्रूव होगी। तो ये थी हमारी वीडियो कैसे आप बैंक ऑफ नोवा स्कॉशिया को ईजिली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं बिल्कुल free में, विदाउट एनी चार्जेस, एंड कैसे आपकी जो GIC की रिएक्टिवेशन है वो ईजिली हो जाएगी। तो ऐसे ही मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ। बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जैसे ही नई वीडियो आएगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आएगा, आपका ही पहले फ़ायदा होगा। तो ऐसे ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में भी मैं कोई ना कोई अच्छा सा टॉपिक ज़रूर से ढूंढ के लाऊंगा, तो आप वो वीडियो को भी ज़रूर से देखिएगा। टिल देन मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ज़रूर से अपना ध्यान रखें और अपने गोल्स ज़रूर से अचीव करें, क्योंकि यही टाइम है चीज़ें करने का और कोई टाइम नहीं होता। अपने यूथ को पूरी तरह से इंजॉय करें और उसका डेवलपमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स पढ़ें। ये मेरा एक आपको एक टिप दूंगा मैं, मतलब एक मेरी तरह से आप समझ सकते हैं कि बुक्स को ज़रूर पढ़ें। कोई भी बुक हो, नोवेल या फिर तो कोई भी सेल्फ डेवलपमेंट बुक, आप ज़रूर से उसके टेन टू फिफ्टीन डेज़ के पेज पढ़ें और डे फिफ्टीन पेजेस तो पढ़े ही पढ़ें। ये लास्ट तक जिसने वीडियो देखा होगा उसको ज़रूर से हेल्प होगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.